जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है अतुल और स्वागत है आपका अपने YouTube channel Atul Tech Bazaar में। दोस्तों Realme XT और Realme 5 Pro में नवंबर का अपडेट आ चुका है। दोनों में ही यहाँ पे C.08 update provide किया गया है Realme की तरफ से। इससे पहले बहुत सारे वीडियोस बना के मैंने बता दिया था, बट यहाँ पे फाइनली इंडिया के लिए अपडेट आ चुका है। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर से आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। चलिए वीडियो को फटाफट से स्टार्ट करते हैं। सेवन अपडेट में सबसे पहले आपको देखने को मिल जाता है Android security patch update November 2020 का। साथ ही साथ यहाँ पे अगर आप कॉल करते हो तो ब्लूटूथ ईयरफोन अगर आप यूज़ कर रहे हो तो ब्लूटूथ ईयरफोन का यहाँ पे आइकॉन देखने को मिलेगा। कॉलिंग सेक्शन में स्क्रीनशॉट अगर आप लेते हैं तो यहाँ पे हॉरिजॉन्टल मोड में आपको स्क्रीनशॉट में अलग से एक फीचर्स देखने को मिलेगा। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे स्क्रीनशॉट में एक फिजिकल टोग टोगल बटन भी देखने को मिल जाएगा सेटिंग सेक्शन में। इसके अलावा दोस्तों सेटिंग सेक्शन में आपको सुपर पावर सेविंग मोड का ऑप्शन अब देखने को मिल जाएगा। और साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे अगर आप ड्रॉवर मोड पे एंटर करते हो तो यहाँ पे एक कीबोर्ड डिस्प्लेइंग कीबोर्ड टॉगल देखने को मिल जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों आइकॉन पुल डाउन जेस्चर का फीचर जो बहुत पहले से डिमांड थी वो भी अब यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे अगर आप जो आई कंफर्ट वाला ऑप्शन है उसे अगर आप सिलेक्ट करते हो तो सनराइज सनसेट टू सनराइज़ वाला ऑप्शन अब यहाँ पे ऐड कर दिया गया है। आपको डायरेक्टली आप इसे सिलेक्ट कर सकते हो, ऑटोमेटिकली यहाँ पे सनराइज़ टू सनसेट में चेंज हो जाएगा। कुछ शॉर्टकट बटन भी ऐड किए गए हैं बैटरी सेटिंग में और सिक्योरिटी सेटिंग में। साथ ही साथ यहाँ पे कुछ इशू था टेम्परेचर का, अगर आप आई कंफर्ट वाले ऑप्शन को ऑफ करते हो तो यहाँ पे कलर टेम्परेचर का कुछ इशू था, इस बग्स को यहाँ पे फिक्स कर दिया गया है। एल्बम सेक्शन में अगर आप जाओगे फ़ोटोज़ एल्बम में तो यहाँ पे दोस्तों अभी Realme UI 2.0 वाले जो फीचर्स हैं वो भी मिलने लगे हैं। जैसे ही आप यहाँ पे टैप करोगे तो वीडियो में आपको क्रिएट का ऑप्शन देखने को मिलेगा और सोलो वीडियो एडिटिंग वाला ऑप्शन आ जाता है। बट इसके लिए आपको सोलो ऐप की ज़रूरत पड़ेगी और अगर आपके पास नहीं है तो आप डाउनलोड कर सकते हो या फिर मेरे चैनल से भी डाउनलोड कर सकते हो, चैनल पे अवेलेबल है। साथ ही साथ यहाँ पे स्क्रीन फ्लिकरिंग वाला इशू को फिक्स कर दिया गया है। और अगर आप यहाँ पे एल्बम में एंटर करते थे तो यहाँ पे दोस्तों क्रैश का कुछ इशू था, उसे भी यहाँ पे फिक्स कर दिया गया। साथ ही साथ यहाँ पे क्लोन फ़ोन में कुछ प्रोबेबिलिस्टिक फ्रीजिंग इशू था, उसे यहाँ पे बग्स को फिक्स कर दिया गया है। यहाँ पे दोस्तों जो Realme X है, Realme 5 Pro, Realme XT, X2 और Realme 3 Pro, 3 Pro में अभी अपडेट नहीं आया, बट जब भी अपडेट आएगा सेम यही अपडेट आपको देखने को मिलेगा। सुपर पावर सेविंग मोड वगैरह जो फीचर है वो आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। मे बी वन वीक के अंदर सभी डिवाइसेस में यहाँ पे अपडेट आ जाएगा। बात रही Realme 3 और Realme 5 सीरीज़ की, तो मे बी बहुत सारे फीचर्स इसमें यहाँ पे मिल जाएंगे। मे बी इसमें भी वन वीक के अंदर आपको अपडेट देखने को मिल जाएगा। दोस्तों Realme के रिगार्डिंग और भी कोई क्वेश्चन आपके माइंड में होंगे तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर से पूछेगा या फिर टेलीग्राम ग्रुप को आप ज्वाइन कर सकते हो। इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। ये वीडियो आपको पसंद आया होगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तब तक के लिए दोस्तों बोलते रहिए वंदे मातरम।